अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए April 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अप्रैल मंथ में आपके Partner की आपके लिए इस Relationship के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी, finally you know April month में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अप्रैल मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं April 2024 की Love Tarot Reading. तो चलिए taurus, आप लोगों के लिए देखें कि April 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है हैंगमैन। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में एक स्टक वाली एनर्जीज रह सकती हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है कि आप अटक गए हैं, ना तो आप आगे बढ़ पा रहे हैं ना ही आप पीछे बढ़ पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि विलिंगली कुछ कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स आपको करने पड़ रहे हैं। कुछ के लिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस की तरफ से हो सकता है अगेन कुछ एडजस्टमेंट्स, कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़ रहे हैं और कहीं you know बहुत कुछ करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए यहाँ पे हैंगमैन के नीचे मूव ऑन का कार्ड कहता है शायद you know आप किसी चीज़ से, जगह से, सिचुएशन से मूव ऑन करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं और इसीलिए एक स्टक एनर्जी ज़्यादा महसूस करते हुए दिख रहे हैं। फिर से कहूँगी ये मूवमेंट सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है कि अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है तो आप अपने Partner के पास जाना चाह रहे हैं, आपके Partner आपके पास आना चाह रहे हैं, क्योंकि मूव ऑन का कार्ड आपके लिए आया है तो आपके लिए ये ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है कि आप you know partner के पास जाना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कुछ सिचुएशन, कुछ सर्कमस्टांसेस हैं जो बॉदर कर रहे हैं, उनसे मूव ऑन करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है, और ये बहुत ही कम taurus के लिए होगा कि इस Relationship से मूव ऑन करना चाह रहे हैं, क्योंकि देखिए ओवरऑल रीडिंग में कहीं पे भी ब्रेकअप नहीं रहता हुआ दिख रहा है। छोटे मोटे इश्यूज, मसले रहते हुए दिख रहे हैं और ये छोटे मोटे इश्यूज, मसले ज़िंदगी का हिस्सा होते हैं, तो इनको तो हम अवॉइड कर ही नहीं सकते। कोई भी मंथ जितना भी अच्छा हो, छोटा मोटा कुछ ना कुछ तो रहता ही है।
तो यहाँ पर फिर से मैं कहूँगी इक्का दुक्का के लिए हो सकता है कि डीपर लेवल के लिए आप Relationship से मूव ऑन करना चाह रहे हैं, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से मैं कहूँगी किसी भी सिचुएशन, जगह या फिर किसी भी चीज़ से मूव ऑन करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं और इसीलिए कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं या फिर स्टक महसूस कर रहे हैं। एंड यहाँ पर टेम्परेंस का कार्ड कहता है कि एक बैलेंस आप मेंटेन करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, कैसे एक पीस आप मेंटेन कर पाएँ, कैसे अपने लिए एक सुकून ला पाएँ, कैसे जो भी चीज़ें हैं उनको मिक्स करके जो भी आप चाहते हैं उस चीज़ को अचीव कर पाएँ। अब देखिए यहाँ पर मैं बहुत ही एक जनरल लैंग्वेज में आपसे बात कर रही हूँ क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। बहुत सारे taurus देख रहे हैं, पॉसिबल नहीं है कि हर taurus की स्पेसिफिक सिचुएशन मैं आपको बता पाऊँ। यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ एनर्जीज देख रहे हैं और एनर्जीज के लिए यहाँ पर टेम्परेंस का कार्ड एक बैलेंस मेंटेन करने की बात करता है, कहीं you know एक मॉडरेशन लाने की बात करता है, तो कहीं पीस मेंटेन करते हुए एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं और कैसे खुद को कंट्रोल करें या फिर कैसे आप you know मॉडरेशन में चीज़ों को डील करें उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए स्वीट मैसेजेस का कार्ड कहता है कि आप स्वीट मैसेजेस के थ्रू या तो अपने Partner से बात कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं, और यानी कि देखिए आपकी तरफ से एक बहुत स्वीट लविंग केयरिंग वाले मैसेजेस आप अपने Partner को कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए एंड अप्रैल के लिए स्ट्रेंथ रिवर्स एंड शॉकिंग के कार्ड्स कहते हैं कि आपका सब्र का घड़ा भर सकता है और बहुत गुस्सा, बहुत फ्रस्ट्रेशन किसी चीज़ को लेकर आप महसूस कर सकते हैं। अब फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, सब taurus के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है ये सिचुएशन सर्कमस्टांसेस को लेकर आप बहुत फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, बहुत इरिटेट हो रहे हैं, पीछे बहुत कंपैशनेटली लविंगली आप चीज़ों को डील कर पा रहे थे, लेकिन कहीं अप्रैल एंड में आपको ऐसे लग सकता है कि बस अब और you know patience नहीं रखी जा रही है या फिर और कंपैशनेटली लविंगली चीज़ों को नहीं डील करा जा रहा है। और फिर से कहूँगी बहुत फ्रस्ट्रेशन, एंगर आप किसी खास चीज़ को लेकर, सिचुएशन को लेकर, Relationship को लेकर या फिर Partner को लेकर, किसी भी चीज़ को लेकर महसूस कर सकते हैं। ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। डीपर लेवल के लिए शॉकिंग का कार्ड कहता है हो सकता है कि कोई ऐसी चीज़ आपकी पर्सनल लाइफ में हो रही है या फिर Relationship में हो रही है जो आपने एक्सपेक्ट नहीं करी थी और it is coming to you as a shock. देखिए शॉक बहुत एक एक्सट्रीम एनर्जी होती है क्योंकि ये मंथली रीडिंग है और मंथली रीडिंग में भी अप्रैल एंड की एनर्जीज शॉकिंग का कार्ड ज़्यादा रिप्रेजेंट करता है। तो कोई छोटी मोटी चीज़ रहती हुई दिख रही है जो शायद आपने एक्सपेक्ट नहीं करी थी और आपको बहुत एक हैरानी हो रही है, आप बहुत ज़्यादा ओवरवेलम हो रहे हैं या फिर इक्का दुक्का के लिए हो सकता है लिटरली बहुत एक शौक सा आपको लग रहा है। इनफैक्ट मैं कहूँगी कुछ के लिए छोटा मोटा शौक होगा, कुछ के लिए थोड़ा सा बड़ा होगा और बड़ा बहुत ही कम के लिए रहता हुआ दिख रहा है, यानी कि बड़ा शौक कम ही लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है।
अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे six of cups and love energy का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आपके Partner बहुत एक प्यार मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं। जब भी, भी आप लोग साथ में नहीं होते आपको बहुत मिस करते हैं, आपके साथ इंटरेक्ट करना चाह रहे हैं और हो सकता है उनकी तरफ से ऐसे एक एक्शन इनिशिएटिव्स भी हैं जहाँ पे वो बार बार आपको अपना लव एक्सप्रेस कर रहे हैं और जब भी, भी अगेन मैं कहूँगी आप लोग साथ नहीं होते, कहते हैं कि आपको बहुत मिस कर रहे हैं। और कहीं देखिए मिड अप्रैल के लिए यहाँ पर द टॉवर रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक बहुत फ्रस्ट्रेटिंग इरिटेटिंग एनर्जीज उनकी भी रह सकती हैं। अब यहाँ पे भी देखिए सब taurus के Partner के लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए सर्कमस्टांसेस सिचुएशंस हो सकते हैं क्योंकि यहाँ पर सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड पास्ट की बात करता है और याद भी किसी चीज़ को करने की बात करता है। तो लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है तो बहुत ही क्लियर है कि Partner बहुत मिस कर रहे हैं और इसीलिए हो सकता है कि बहुत इरिटेट हो रहे हैं, फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं। और यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स जैसे कि मैंने अभी आपको बताया पास्ट की बात करता है, तो जो भी पीछे आप लोगों ने अच्छे पल बिताए, अच्छी आपकी बातें हुई, उनको याद कर रहे हैं। एंड कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी मिड अप्रैल में आपके Partner एक घुटन सी महसूस कर सकते हैं और सडनली किसी चीज़ में से निकलना चाह सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ taurus के Partner के लिए सिचुएशन हो सकती है, सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं जिनसे निकलना चाह रहे हैं। कुछ के लिए देखिए हो सकता है कि उनको आपकी किसी बात पे बहुत गुस्सा आ रहा है लेकिन वो उतना गुस्सा नहीं एक्सप्रेस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे टॉवर रिवर्स का कार्ड एक और चीज़ कहता है कि कोई चीज़ मन ही मन में है उसको एक्सप्रेस नहीं करना चाह रहे हैं, यहाँ पे नहीं करना चाह रहे हैं, यहाँ पे नहीं कर रहे हैं। कुछ taurus के Partner के लिए गुस्सा हो सकता है, कुछ के लिए प्यार हो सकता है और ओवरऑल के लिए सभी taurus के Partner के लिए हो सकता है कि उनको लग रहा है कुछ लिमिटेशंस हैं, कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं और उनको ये लिमिटेशंस, ये रिस्ट्रिक्शंस अच्छी नहीं लग रही हैं। वो इन रिस्ट्रिक्शंस, लिमिटेशंस को तोड़ना चाहते हैं और इन द प्रोसेस हो सकता है कि थोड़ा सा इमेच्योर तरीके से भी चीज़ों को डील कर रहे हैं, थोड़ा सा एक उनकी तरफ से चाइल्डिश एनर्जीज भी रह रही हैं। जो भी हो कहीं एंड अप्रैल के लिए I want more moments with you, तो देखिए ये एक बहुत बड़ा रीज़न रह सकता है आपके Partner की फ्रस्ट्रेशन का। लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस किसी भी लेवल पे हो सकती हैं जिसकी वजह से आपके Partner आपके साथ और टाइम नहीं स्पेंड कर पा रहे हैं और ज़्यादा आपसे नहीं मिल पा रहे हैं और इसीलिए कहीं फ्रस्ट्रेट और गुस्सा भी हो रहे हैं। तो फिर से देखिए इधर लिखा हुआ है I want more moments with you, तो आपके साथ और ज़्यादा पल, और ज़्यादा टाइम, और ज़्यादा आपकी प्रेजेंस वो अपनी लाइफ में चाहते हुए दिख रहे हैं। एंड सरफेस लेवल के लिए टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि वो स्टक महसूस कर रहे हैं। अब देखिए सब taurus के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कहीं एंड अप्रैल में आपके Partner भी स्टक महसूस कर रहे हैं, बहुत कुछ करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं और हो सकता है कि एक इनडिसाइसिव वाली भी एनर्जीज उनकी हैं, एक इन एक्शन वाली भी एनर्जीज उनकी हैं।
और अब देखते हैं taurus की अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए, सबसे पहला कार्ड यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स है। तो जो भी आपकी एनर्जीज हो, जो भी आपके Partner की एनर्जीज हो, जॉइंट एनर्जीज देखें तो या तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। क्वीन फीमेल एनर्जीज को या फिर फेमिनिन एनर्जीज को रिप्रेजेंट करती है। तो आप दोनों में से जिसकी भी फेमिनिन एनर्जीज हैं, कहीं वो थोड़े ज़्यादा लॉजिकल हो रहे हैं और बहुत स्ट्रांग भी हो रहे हैं, माइंड से चल रहे हैं, या फिर कोई फीमेल हो सकती हैं, आपकी तरफ से हो सकती हैं taurus, या आपके Partner की तरफ से हो सकती हैं, जो बहुत लॉजिकल हैं, माइंड से चलती हैं, और कहीं उनकी तरफ से एक सपोर्टिव एनर्जीज भी हो सकती हैं, लेकिन साथ ही साथ उनकी इन्वॉल्वमेंट, इंटरफेरेंस भी हो सकती है। और डीपर लेवल के लिए सरप्राइज का कार्ड अगेन शॉकिंग वाली एनर्जीज को ही और ज़्यादा कंफर्म करता है। किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का एक सरप्राइज अप्रैल स्टार्टिंग में ही, अप्रैल मंथ में रह सकता है। और देखिए, कुछ के लिए सरप्राइज पॉजिटिव होगा, कुछ के लिए नेगेटिव होगा। पॉजिटिव होगा तो हो सकता है आप अपने Partner को कोई गिफ्ट या फिर अपनी प्रेजेंस से सरप्राइज कर रहे हैं, स्पेशली अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है, नहीं तो गिफ्ट हो सकता है। अगेन देखिए, जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का सरप्राइज या तो आप अपने Partner को कर रहे हैं या Partner आपको कर रहे हैं, कुछ के लिए पॉजिटिव, कुछ के लिए नेगेटिव रह सकता है। एंड सरफेस लेवल के लिए एट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि अगेन किसी चीज़ को, जगह को, सिचुएशन को छोड़कर आप दोनों आगे बढ़ना चाह रहे हैं। ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। और इन द प्रोसेस इमोशनली थोड़ा सा लो फील कर रहे हैं, इमोशनली थोड़ा सा डाउन फील कर रहे हैं। सेंडिंग यू लव का कार्ड कहता है कि आप दोनों ही डीपर लेवल के लिए एक दूसरे के लिए बहुत प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक केयर रह रही है और हो सकता है एक दूसरे से बहुत लविंगली केयरिंग तरीके से आप लोगों की बातचीत, आप लोगों के इंटरेक्शंस हो रहे हैं, या फिर ऐसा आप दोनों मन ही मन चाह रहे हैं। एंड एंड अप्रैल के लिए nine of pentacles reverse and love is in the air का कार्ड कहता है कि बहुत एक प्यार मोहब्बत अगेन आप दोनों ही एक दूसरे के लिए मन ही मन महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि एक्सप्रेस भी कर रहे हैं। और कहीं सरफेस लेवल के लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि डिसिप्लिन तरीके से चलना चाह रहे हैं, कहीं यू नो सिस्टमैटिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन उतना सेल्फ कंट्रोल नहीं रख पा रहे हैं। हो सकता है आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को लगे कि भाई इमोशनली मेंटली Partner के ऊपर नहीं डिपेंड होना है, थोड़ा सा इंडिपेंडेंट तरीके से चीज़ों को डील करना है, लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा है। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इमोशनली मेंटली फिजिकली दूसरे जन पे डिपेंड हो रहे हैं। और फिर से कहूँगी डीपर लेवल के लिए love is in the air का कार्ड कहता है कि बहुत एक लविंग केयरिंग सपोर्टिव कोऑपरेटिव प्यार मोहब्बत वाली एनर्जीज आप दोनों के ही बीच में मन ही मन या फिर अदरवाइज भी रहती हुई दिख रही हैं।
तो ये था taurus आप लोगों के लिए April 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।